नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 21 जुलाई के महत्वपूर्ण समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का Daily Quiz. आइए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन पर चर्चा कर लेते हैं और क्वेश्चन नंबर वन है, एशियाई विकास बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और हमें बताना है कि इन तीन कथनों में से कौन-कौन सा कथन सही है। तो आइए एक एक करके सारे कथनों को देख लेते हैं। यहाँ पर पहला कथन है कि एशियाई विकास आउटलुक एशियाई विकास बैंक का एक वार्षिक प्रकाशन है। तो ये बात बिल्कुल सही है। ADB के द्वारा हर साल एशियाई विकास आउटलुक प्रकाशित किया जाता है, जो कि एशिया में विकासशील देशों में आर्थिक और विकास के मुद्दे का विश्लेषण करता है। तो इसके आधार पर अगर देखा जाए तो हमारा जो पहला कथन है वो सही हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। और दूसरा कथन है, इसकी मतदान प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक सदस्य राष्ट्र के पास पूंजी अभिदान पर ध्यान दिए बिना एक ही वोट होता है। तो ये बात बिल्कुल गलत है। अगर हम ADB में मतदान प्रणाली की बात करें तो ये मतदान प्रणाली वर्ल्ड बैंक से मिलता जुलता है और जिस तरीके से वर्ल्ड बैंक में जिस देश के द्वारा सबसे ज्यादा पूंजी अभिदान दिया जाता है उसके वोट का वेटेज ज्यादा होता है, उसी तरीके से ADB में भी जो सदस्य राष्ट्र ADB में ज्यादा पूंजी का अभिदान करता है उसके वोट का वेटेज भी ज्यादा होता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन गलत है, जिसमें कहा जा रहा है कि प्रत्येक सदस्य राष्ट्र के पास पूंजी अभिदान पर ध्यान दिए बिना एक ही वोट होता है। तो ये बात बिल्कुल गलत है और इसी की वजह से यहाँ पर दूसरा कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। और तीसरा कथन है, यह बैंक एशिया और प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग और गैर क्षेत्रीय विकसित देशों के सदस्यों को प्रवेश की अनुमति देता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। अगर हम ADB के सदस्यों की बात करें तो 1966 में अपनी स्थापना के समय इसमें 31 सदस्य थे और अभी ADB में 68 सदस्य हैं, जिनमें से 49 एशिया और प्रशांत के देश हैं और 19 बाहर के देश हैं। इसके अलावा ADB में संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग और गैर क्षेत्रीय विकसित देशों के सदस्यों को भी स्वीकार किया जाता है और इसीलिए हम देखते हैं कि यहाँ पर जो बाहरी देश हैं उनकी संख्या लगभग 19 के बराबर है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो हमारा तीसरा कथन सही हो जाता है, यानी कि पहला कथन सही है और तीसरा कथन सही है, दूसरा कथन गलत है। और इसके आधार पर क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहला और तीसरा कथन सही है। ADB को लेकर के एक न्यूज भी आया है आज के द हिंदू समाचार पत्र में, जिसका शीर्षक है ADB trims financial year 22 growth forecast to 10%। तो इस न्यूज को भी आप लोग देख लेंगे।
आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं और क्वेश्चन नंबर टू है, e-SANTA एक इलेक्ट्रॉनिक बाजार है जो निम्नलिखित में से किसके लिए एक मंच प्रदान करता है। और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है e-SANTA की, तो यह एक इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है, एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जिसका उद्देश्य जल कृषकों और खरीदारों को जोड़ना है। यानी कि वो किसान जो मछलियों की खेती करते हैं उनके लिए ये एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म की तरह काम करता है जिससे किसानों को बेहतर मूल्य प्राप्त हो सके। इसका उद्देश्य निर्यातकों को सीधे किसान से जोड़ना है जिससे निर्यातक सीधे किसानों से गुणवत्तापूर्ण उत्पाद खरीद सके, जिससे हमारे देश में जो मैरीन प्रोडक्ट्स हैं उनके निर्यात में भी बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो अगर हम इसके आधार पर देखें तो ये जो e-SANTA प्लेटफॉर्म है वह मुख्य रूप से जल कृषकों और उसके खरीदारों के बीच में एक पुल का काम करता है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है जिसमें कहा जा रहा है देश भर के जलीय कृषकों को और खरीदारों को जोड़ना, ये ऑप्शन सही तरीके से e-SANTA को डिफाइन कर रहा है। तो इसके आधार पर क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। e-SANTA को लेकर के यहाँ पर एक न्यूज भी आया है जिसका शीर्षक है aquaculture farmer to sell product on e-SANTA. तो जैसा मैंने कहा कि e-SANTA एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जिसके तहत जल कृषक यानी कि जो मछली उत्पादन करते हैं और जो मैरीन प्रोडक्ट का उत्पादन करते हैं वे सीधे तरीके से खरीदारों से जुड़ सकते हैं। और इसी को देखते हुए यहाँ पर ये न्यूज़ भी आया है जहां पर कहा जा रहा है कि आंध्र प्रदेश के जो एक्वाकल्चर फार्मर हैं वे अब e-SANTA पर अपने प्रोडक्ट को बेचेंगे। तो इस न्यूज़ को भी आप लोग देख लीजिएगा और यहाँ पर e-SANTA बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं और क्वेश्चन नंबर थ्री है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गलत है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपको बताना है कि इन कथनों में से कौन सा गलत है और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं। तो आइए एक एक करके सारे कथनों को देख लेते हैं। यहाँ पर पहला कथन है वारकरी भक्ति परंपरा के भीतर एक धार्मिक आंदोलन है जो भौगोलिक दृष्टि से मथुरा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर वारकरी संप्रदाय की बात हो रही है और अगर हम वारकरी संप्रदाय की बात करें तो यह एक भक्ति संप्रदाय है, लेकिन वहां पर लिखा हुआ है कि इस संप्रदाय का संबंध मथुरा क्षेत्र से है, जबकि ये जो वारकरी संप्रदाय है इसका भौगोलिक रूप से संबंध महाराष्ट्र और उत्तर कर्नाटक से है। वारकरी परंपरा का विकास दक्षिणी महाराष्ट्र के पंढरपुर के आसपास अधिक हुआ है। तो अगर देखा जाए तो वारकरी संप्रदाय भौगोलिक रूप से महाराष्ट्र और उत्तरी कर्नाटका से जुड़ा हुआ है और इसके आधार पर यहाँ पर जो पहला कथन है वो गलत हो जाता है।
आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को, और दूसरा कथन है वारकरी परंपरा के ज्ञानदेव, नामदेव और तुकाराम समकालीन संत थे। तो ये बात भी गलत है। अगर हम वारकरी से जुड़े भक्ति आंदोलन के प्रमुख संतों की बात करें तो उनमें ज्ञानदेव, नामदेव, तुकाराम, चोखामेला शामिल हैं, जिन्हें यहाँ पर संत की उपाधि दी गई है। लेकिन ये कहना कि ये सभी के सभी संत समकालीन थे, ये गलत है और इसके आधार पर जो दूसरा कथन है वो भी गलत हो जाता है, यानी कि दोनों के दोनों कथन गलत हैं और इसीलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दोनों कथन गलत हैं। इससे जुड़े हुए एक न्यूज को भी आपको ध्यान में रखना है और न्यूज का शीर्षक है प्रधानमंत्री ने आषाढ़ी एकादशी के अवसर पर लोगों को बधाई दी। ये न्यूज 20 जुलाई के PIB में आया है और इसी को देखते हुए ये क्वेश्चन बनाया गया था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर है जोहड़ और खडीन निम्नलिखित में से किसको संदर्भित करता है, और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है water harvesting structure to be study in Rajasthan. और यहां पर अगर हम राजस्थान में जब वाटर हार्वेस्टिंग की बात करते हैं तो यहां पर खडीन और जोहड़ का नाम आता है, जो कि राजस्थान में निर्मित वर्षा आधारित भंडारण संरचनाएं हैं। इसका उपयोग शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में किया जाता है, यानी कि जल के भंडारण के लिए खरीन और जोहड़ संरचनाओं का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जहां पर लिखा हुआ है राजस्थान में निर्मित वर्षा आधारित भंडारण संरचनाएं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, जहां पर राजस्थान में यूज होने वाले जो परंपरागत वर्षा आधारित भंडारण संरचनाएं हैं उसके बारे में यहां पर चर्चा की गई है। आइए अब एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर चर्चा कर लेते हैं, और ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है पारितंत्र एवं जैव विविधता का अर्थतंत्र, यानी कि the economics of ecosystems and biodiversity, जिसे हम शॉर्ट में टेब कहते हैं, नामक पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो आइए एक एक करके तीनों कथनों को देख लेते हैं। और यहां पर चर्चा हो रही है टैब की, यानी कि the economics of ecosystem and biodiversity की। यहां पर कहा जा रहा है कि यह एक पहल है जिसकी मेजबानी यूएनईपी, आईएमएफ और विश्व आर्थिक मंच करते हैं।
अगर हम टैब की बात करें, इसे 2007 में पोट्सडैम जर्मनी में पर्यावरण मंत्रियों की जी एट की बैठक में शुरू किया गया था और आगे चल करके यूरोपीय union, Germany, United Kingdoms, Norway, Netherland और स्वीडन द्वारा इसे वित्त पोषित किया गया, यानी कि इसमें पैसे दिए गए। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम इसे प्रबंधित भी करता है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर जो पहला कथन है वो गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। और दूसरा कथन है, यह एक वैश्विक पहल है जो जैव विविधता के आर्थिक लाभों के प्रति ध्यान आकर्षित करने पर केंद्रित है। तो यह बात बिल्कुल सही है। इस पहल का उद्देश्य पारिस्थितिक तंत्र और जैव विविधता द्वारा प्रदान किए गए लाभों का पहचानने में मदद करना है और आर्थिक दृष्टि से उनके मूल्यों को प्रदर्शित करना है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। और तीसरा कथन है, यह ऐसा उपागम प्रस्तुत करता है जो पारितंत्रों और जैव विविधता के मूल्य की पहचान, निर्देशन और अभिग्रहण में निर्णयकर्ताओं की सहायता करता है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। जैसा कि अभी अभी हमने देखा कि जो टैब है उसका जो उद्देश्य है वह देशों को ये बताना है कि किस तरीके से जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, वह उनके लिए बहुत ही मूल्यवान है और उनके कार्य से किस तरीके से पारिस्थितिक तंत्र और जैव विविधता को नुकसान पहुंच रहा है। यहाँ पर इसका उद्देश्य मेकिंग नेचर वैल्यूज विजिबल, यानी कि प्रकृति के जो मूल्य हैं उनको दृश्यमान बनाना है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन सही है, यानी कि दूसरा और तीसरा कथन सही है और पहला कथन गलत है। और इसके आधार पर देखें तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि 2016 में पूछा गया था उसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दूसरा और तीसरा कथन सही है। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। और आज हम चर्चा करने वाले हैं परंपरागत कृषि विकास योजना यानी कि PKVY की। इसको लेकर के एक न्यूज भी आया है, 20 जुलाई के PIB में इसको दिया गया है, जिसका शीर्षक है अपग्रेडेशन ऑफ एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी। और यहीं पर PKVY यानी कि परंपरागत कृषि विकास योजना का चर्चा किया गया है। अगर हम इस योजना की बात करें तो इसे 2015 में शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य था पारंपरिक कृषि को सुधारना और उसका देश में और विकास करना। यह योजना सतत कृषि पर राष्ट्रीय मिशन के तहत मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन का एक विस्तारित घटक है और जिसके तहत देश में पारंपरिक कृषि को बढ़ावा दिया जाना इसका मुख्य उद्देश्य है। यहाँ पर सरकार के कुछ लक्ष्य हैं जिनमें जैविक खेती को बढ़ावा देना, उर्वरकों और कृषि रसायनों पर निर्भरता की कमी, उपज में वृद्धि करते हुए मिट्टी के स्वास्थ्य में सुधार, ये इसके मुख्य उद्देश्य हैं। इसके अलावा जैविक खाद को आधुनिक विपणन उपकरणों और स्थानीय बाजारों से जोड़ना भी इसका उद्देश्य है। यहाँ पर कहा गया है कि PKVY योजना के तहत एक जैविक गांव को अपनाया जाएगा और वहां पर जैविक खेती को बढ़ावा देने का काम किया जाएगा। तो ये योजना भारत सरकार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और इस योजना के बारे में आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये Daily Quiz पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस जिन टॉपिक से जुड़े हुए हैं आप उन टॉपिक को ध्यान से पढ़ लेंगे और इसके अलावा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप जरूर से लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं Daily Quiz के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।